जय हिंद साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार Exam India War में। फ्रेंड्स, हम लेकर आए हैं आप सभी के लिए group D previous year question paper, जो कि आज आपका सेट फाइव है और उसका part two, सेट फाइव का part 2 है। तो चलिए टाइम को बर्बाद न करते हुए, क्योंकि टाइम सबसे कीमती होता है, आपकी स्क्रीन पर पहला क्वेश्चन, तो फटाक से इसका आंसर दीजिए। कह रहा है कि ने सजीव, यहां पर आपको भरना है कि सजीव वस्तुओं में लक्षणों की आनुवंशिकता के सिद्धांतों के प्रतिपादन में योगदान दिया है। भाई साहब किसने? स्टैनली मिलर, जेबीएस हेल्डेन या चार्ल्स डार्विन या ग्रेगर मेंडल। तो साथ ही आपका राइट आंसर हो जाता है अपना ग्रेगर मेंडल। कौन? तो ग्रेगर मेंडल ने सजीव वस्तुओं के लक्षणों की आनुवंशिकता के सिद्धांत के प्रतिपादन में योगदान दिया है। और आपका हो जाता है नेक्स्ट क्वेश्चन, ये जबरदस्त, कीर्ति और मालती मिलकर एक काम को बारह दिन में पूरा कर सकते हैं, जबकि मालती से तीस दिन में पूरा करती है। जब दोनों करते हैं तो बारह दिन में, जबकि जब मालती करती है तो तीस दिन में। कीर्ति अकेले ही इस काम को कितने दिन में पूरा कर सकेगी? चालीस दिन, दस दिन, बीस दिन या फिर तीस दिन। तो फटाक से इसको सॉल्व करिए और मैं आपको बता रहा हूं आपका राइट आंसर कौन सा हो जाता है। तो अपना राइट आंसर हो जाता है साथ ही ट्वेंटी दिन। कीर्ति अकेले ही इस काम को बीस दिन में पूरा कर सकेगी। अगला क्वेश्चन ये रहा, कह रहा है कि बारह सौ छियानवे के कितने गुणनखंड पूर्ण वर्ग हैं? बारह सौ छियानवे के कितने गुणनखंड पूर्ण वर्ग हैं? दस, नौ, आठ, बारह। तो फटाक दे इसका आंसर दीजिए साथी, और I hope आप लोगों ने इसको सॉल्व कर लिया होगा। मैं आपको इसका राइट आंसर बता रहा हूं, तो इसका राइट आंसर आपका नौ हो जाएगा। नौ, बारह सौ छियानवे के नौ गुणनखंड पूर्ण वर्ग हैं। अगला क्वेश्चन ये रहा, कह रहे कि हम मूत्र त्याग की उत्तेजना को नियंत्रित कर सकते हैं मांसपेशी मूत्राशय के तंत्रिका नियंत्रण में होने पर, स्पिंचर मांसपेशी के मूत्राशय और मूत्रमार्ग के बीच मौजूद होने पर, मूत्राशय में कम पानी भरा होने पर या मूत्राशय में आसानी से नहीं भरने पर। तो भाई साहब आपका ये बायोलॉजी का क्वेश्चन आ जाता है, तो आपका राइट आंसर पहला ही हो जाएगा। कह रहा है कि मांसपेशी मूत्राशय के तंत्रिका तंत्र में नियंत्रण होने पर। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी भारत की स्वदेश निर्मित और विकसित लंबी दूरी की सबसोनिक क्रूज मिसाइल है? पिनाका, हेलिना, नाग, निर्भय। तो अपना राइट आंसर हो जाएगा निर्भय। निर्भय भारत की स्वदेशी निर्मित और विकसित लंबी दूरी की सबसोनिक क्रूज मिसाइल है।
अगला क्वेश्चन ये रहा, कह रहा है कि एक सौ इकसठ दशमलव पांच मीटर लंबी एक रेलगाड़ी सात सौ अट्ठावन दशमलव पांच मीटर लंबे पुल को छियालीस सेकंड में पार करती है। रेलगाड़ी की गति क्या है? अठहत्तर किलोमीटर पर आवर्स, बहत्तर किलोमीटर पर आवर्स, अस्सी किलोमीटर पर आवर्स या फिर पचहत्तर किलोमीटर पर आवर्स। तो फटाक से इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए और मैं आपको राइट आंसर बता दूं तो साथ ही इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा बहत्तर किलोमीटर पर आवर्स। अगला क्वेश्चन ये रहा, करा कि एक वस्तु स्थिर है तो बल अभी भी इस पर कार्य कर रहा है, त्वरण, आवेग, भार या संवेग। तो साथ ही यहाँ पर दिख-, लि-, लिखा हुआ है कि for this question discrepancy is found in question answer, so this question is ignored for all candidate, यानी सभी ने इसका इग्नोर कर दिया था क्योंकि आपका ये क्वेश्चन में कुछ खराबी थी, इसलिए ये क्वेश्चन हम छोड़ते हैं। अगला क्वेश्चन ये रहा, खाली स्थान के कारण स्क्लेरेन्काइमा कोशिकाओं की दीवार मोटी होती है, पेक्टिन, लिग्निन, हेमीसेलुलोज या सेलुलोज। तो साथ ही इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका लिग्निन के कारण स्क्लेरेन्काइमा की कोशिका की दीवारें मोटी होती हैं। अगला क्वेश्चन ये रहा, दो क्रमागत लीप वर्षों के बीच एक्स वर्ष को अधिकतम अंतर होता है, एक्स का मान क्या है? एक, आठ, चार या फिर दो। कह रहा है कि दो क्रमागत लीप वर्षों के बीच एक्स वर्ष का अधिकतम अंतर होता है, एक्स का मान क्या है? एक, आठ, चार या फिर दो। तो अधिकतम आठ वर्ष का अंतर होता है। अगला क्वेश्चन ही रहा, हाल ही में भारत का सबसे बड़ा ट्रेन द ट्रेनर कार्यक्रम किसने लॉन्च किया है? तो ये साथ ही उस टाइम के करंट का क्वेश्चन है तो इसको स्किप करते हैं। अपनी सामान्य गति के चार बटा पांच से चलने पर सोहम कार्यालय में छह मिनट की देरी से पहुंचता है। वह आमतौर पर कार्यालय जाने में कितना समय लेता है? पच्चीस मिनट, सोलह मिनट, बीस मिनट या फिर चौबीस मिनट। तो यहाँ पर राइट आंसर की बात कर लें तो अपना राइट आंसर जो हो जाएगा वो चौबीस मिनट हो जाएगा। और अगला जबरदस्त प्यारा सा क्वेश्चन, दो फोकस दूरी वाले लेंस का उपयोग से पीड़ित व्यक्तियों द्वारा किया जाता है, मायोपिया और hyper hyper myopia, hypermetropia, myopia and hypermetropia, या फिर लगा बीच में मायोपिया लेकिन हाइपरमेट्रोपिया नहीं, हाइपरमेट्रोपिया लेकिन मायोपिया नहीं। तो दो, दो फोकस दूरी वाले लेंस का यूज आपका ऑप्शन नंबर एक ही सही हो जाएगा, मायोपिया और हाइपरमेट्रोपिया, यानी जिसे निकट और दूर दोनों दृष्टि दोष होते हैं वो दो फोकसी लेंस का यूज करते हैं। अगला क्वेश्चन ही रहा, कह रहा है कि 2018 में निम्नलिखित किसने British Indian of the year सम्मानित किया गया? तो भाई साहब ये ईश्वर शर्मा करंट का क्वेश्चन आपका। उसे चुने जो समूह से संबंधित नहीं है, hydrogen, aluminium, gold, silver. Hydrogen, aluminium, gold, silver. तो गोल्ड, सिल्वर और एल्यूमिनियम आपकी मेटल है, जबकि हाइड्रोजन आपकी अधातु है, इसलिए वो अलग हो जाएगी। सोहम की आयु पार्थ से 10 वर्ष कम है। 8 साल पहले सोहम की आयु उसकी वर्तमान आयु की 3 गुनी थी, जो पार्थ की दोगुनी आयु से 4 वर्ष अधिक थी। सोहम की वर्तमान आयु बताएं, 28 वर्ष, 32 वर्ष, 30 वर्ष या फिर 33 वर्ष। राइट आंसर की बात करें तो 32 वर्ष हो जाता है। यदि टमाटर की कीमत में 25% की वृद्धि हो जाए, सुधा टमाटर पर केवल 15% अधिक खर्च करना चाहती है, तो सुधा द्वारा प्राप्त टमाटर की मात्रा में कमी के प्रतिशत की गणना करें। 10%, 12%, 8% या 12.5%। तो I hope आप लोगों ने इसको सॉल्व कर लिया होगा। यहाँ पर राइट आंसर की बात करें तो 8% आपका राइट आंसर हो जाता है। सीता पेन की एक निश्चित संख्या 7 रुपए में 8 खरीदती है, फिर 5 रुपए में 6 की दर से बेच देती है। काफी होशियार है। उसका लाभ या हानि प्रतिशत ज्ञात कीजिए। भाई साहब ना लाभ ना हानि, हंड्रेड बाई ट्वेंटी वन यानी सौ बटा इक्कीस की हानि, निन्यानवे बटा इक्कीस की हानि या फिर सौ बटा इक्कीस का लाभ। तो यहाँ पर आप लोगों ने इसको सॉल्व कर लिया होगा, बट यहाँ पर राइट आंसर की बात करें तो सौ बटा इक्कीस परसेंट की हानि। होशियार नहीं है तो बुद्धू बनेगी। एक नल एक टैंक को 25 मिनट में भर सकता है और एक अन्य नल उसी टैंक को 50 मिनट में खाली कर सकता है। कंपटीशन चला है भाई साहब। यदि वे दोनों एक साथ खोल दिए जाते हैं तो टैंक को भरने में कितना टाइम लगेगा? 1 घंटा 5 मिनट, 50 मिनट, 55 मिनट या फिर आपका 1 घंटा 10 मिनट। तो यहाँ पर राइट आंसर की मैं बात कर दूं तो अपना राइट आंसर हो जाएगा 50 मिनट। अगला क्वेश्चन ये रहा। कराए कि कथन और निष्कर्ष को ध्यानपूर्वक पढ़ें और चुनें कि कौन से निष्कर्ष तार्किक, तार्किक रूप से कथन का अनुसरण करते हैं। कथन, सभी गीली मिट्टी बर्तन है, सभी बर्तन कंटेनर हैं। निष्कर्ष, सभी कंटेनर गीली मिट्टी हैं, कुछ बर्तन गीली मिट्टी हैं। तो भाई साहब इसका तो आपका ऑप्शन नंबर 1 अनुसरण कर रहा है, नहीं केवल 2 अनुसरण कर रहा है, कुछ बर्तन गीली मिट्टी हैं। तो आपका राइट आंसर ऑप्शन नंबर 1 हो जाना है।
बात करते हैं 21, ऊर्जा की व्यावसायिक इकाई क्या है? तो ऊर्जा की व्यावसायिक इकाई आपकी हो जाती है किलोवाट घंटा, जिसे आप यूनिट बोलते हैं। बोलते हैं ना हमारे यहाँ पर एक यूनिट बिजली, 10 यूनिट बिजली खर्च हुई तो किलोवाट घंटा को यूनिट बोला जाता है। अगला क्वेश्चन, एक इनलेट पाइप और एक आउटलेट पाइप को एक टंकी को भरने और खाली करने के लिए एक एक घंटे में के क्रम में खोला जाता है। टंकी के खाली होने पर शुरुआत इनलेट पाइप से की जाती है। टंकी खाली खाली टंकी को पूरी तरह से भरने में इनलेट पाइप को 15 घंटे लगते हैं। वहीं आउटलेट पाइप भरी हुई टंकी को 21 घंटों में पूरी तरह खाली कर सकता है। टंकी को भरने में कुल कितने घंटे लगेंगे? 100 घंटे, बावन दशमलव पाँच घंटे, 105 घंटे या फिर आपका 99 घंटे। तो यहाँ पर मैं राइट आंसर की बात कर दूं तो अपना राइट आंसर हो जाता है भाई साहब 99 घंटे। अगला क्वेश्चन ये रहा, एक निश्चित धनराशि पर 12% की वार्षिक दर से 5/2 वर्ष में प्राप्त होने वाला साधारण ब्याज उसी धनराशि पर 10% की वार्षिक दर से सात से सात बटा दो में प्राप्त होने वाले साधारण ब्याज से 50 कम है। ऐसा आप धनराशि ज्ञात कीजिए। 1500, 1000, 2000 या फिर 1200 रुपए। तो I hope आप लोगों ने इसको सॉल्व कर लिया होगा। थोड़ा ट्रिपिकल क्वेश्चन है बट सॉल्व कर लेंगे आप जरूर, मुझे इसका विश्वास है। और यहाँ पर राइट आंसर की बात मैं कर दूं अब तो आपका 1000 राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ये रहा, कह रहा है एक लाइब्रेरी में 10 भिन्न सेक्शन है और लाइब्रेरियन 20 दिनों से किताबों को वर्गीकृत करता है। किस सेक्शन में सबसे कम किताबें हैं? तो यहाँ पर आप इसको देख सकते हैं अपना सेक्शन नंबर 7 या सेक्शन 5 या सेक्शन 8 या फिर अपना सेक्शन नंबर 9। तो आप लोगों ने इसको सॉल्व कर लिया होगा। राइट आंसर की बात करें तो सेक्शन नंबर 7, यहाँ पर डायग्राम में देखिए तो यहाँ पर सबसे लास्ट जो पॉइंट आया वो आपका 7 का है। अब अगला क्वेश्चन ये रहा, कह रहा है कि अंडर रूट 108 प्लस अंडर रूट 243 बराबर 25.98 है, तो अंडर रूट 143 प्लस अंडर रूट 192 का मान ज्ञात कीजिए। छब्बीस दशमलव नवासी, सत्ताईस दशमलव सात एक दो, पच्चीस दशमलव नौ आठ या फिर चौदह चौबीस दशमलव दो चार आठ। तो आप लोगों ने इसको सॉल्व कर लिया होगा। राइट आंसर की बात करें यहाँ पर तो आपका राइट आंसर हो जाएगा पच्चीस दशमलव नौ आठ अपना राइट आंसर हो जाना है। अगला क्वेश्चन ये रहा, मिलियन आवर्त होते हैं, कह रहा है कि मिलियन आवर्त होते हैं T T H, H H T M या ओ टी एम या फिर एम टी एम, एच एम या फिर एम टी एम। तो भाई साहब मिलियन आवर्त आपके कौन से होते हैं, आप लोग इसको जानते हो तो मुझे भी कमेंट कर देना, क्योंकि मुझे इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। बाकी अपना राइट आंसर तीसरा हो जाता है, option number question number next. कह रहा है कि दिए गए पाई चार्ट में भारत के मोबाइल फोन निर्माण कंपनियों के बारे में जानकारी प्रदर्शित करता है। निर्मित मोबाइल फोन की कुल संख्या बारह हजार बारह लाख चालीस है। कह रहा है कि कौन सी कंपनी न्यूनतम मोबाइल फोन बनाती है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि D E F, D E F ने पाँच परसेंट बनाया जो कि सबसे कम है, इसलिए अपना राइट आंसर तो तीसरा यानी डी ई एफ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ये रहा, कह रहा है कि यदि के I N को पी आर एम लिखा जाता है तो उसी में थ्रेड को क्या लिखा जाएगा। तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए हुए हैं, फटाक से इसको सॉल्व करिए और बताइए कि आपका राइट आंसर कौन सा होगा। साथ ही यहाँ पर राइट आंसर की बात कर लें तो आपका लास्ट वाला G S I V Z W right answer हो जाता है। अगला क्वेश्चन ये रहा, लोकसभा की अधिकतम संख्या कितनी है? लोकसभा में सीटों की अधिकतम संख्या पांच सौ बावन है। अगला क्वेश्चन ये रहा, सरंग पश्चिम के तरफ देख रहा है, वह 135 डिग्री दक्षिणावर्त, फिर भाई साहब 45 डिग्री वामावर्त की तरफ घूमता है, वह अब किस दिशा में देख रहा है? उत्तर, दक्षिण, पूर्व या फिर पश्चिम। तो आपका राइट आंसर जो हो जाएगा, अपना राइट आंसर हो जाना है उत्तर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसको संस-, ब्रिटिश संसद भवन में ग्लोबल डाइवर्सिटी अवार्ड सम्मानित किया गया? तो भाई साहब ये अपना उस टाइम के करंट का क्वेश्चन है और ये सलमान खान को दिया गया था। अगला क्वेश्चन ये रहा, कह रहा है कि चार अंकों वाली सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो 49 से पूर्णतः विभाजित हो। नौ हजार नौ सौ बानवे, नौ हजार नौ सौ चौरानवे, नौ हजार नौ सौ अट्ठानवे या फिर अपना नौ हजार नौ सौ छः। तो आप इसको सॉल्व करिए और फटाक से इसका आंसर दीजिए। राइट आंसर हो जाता है अपना लास्ट वाला नौ हजार नौ सौ छियानवे। अगला क्वेश्चन ये रहा, कह रहा है कि गोवा पर पुर्तगालियों द्वारा किस वर्ष कब्जा किया गया था? 1512, 1515, 1510। तो 1510 में इन्होंने आदिल शाह को हटाकर गोवा पर कब्जा किया था। आपका तीसरा सही हो जाता है। अगला आपसे क्वेश्चन अपना कह रहा है कि कथन और निष्कर्ष का है। सभी कारें चार पहिया वाली हैं, सभी कार में चार पहिया भाई साहब, सभी चार पहिया वाले वाहन होते हैं। अब निष्कर्ष, सभी कारें वाहन होती हैं, कुछ वाहन चार पहिया वाले होते हैं। कोई निष्कर्ष नहीं, अनुसरण नहीं कर रहा, केवल दो कर रहा है, केवल एक कर रहा है, दोनों अनुसरण कर रहे हैं। तो फटाक इसको सॉल्व करिए और राइट आंसर बताएं। तो राइट आंसर की बात करें भाई साहब तो अपना राइट आंसर हो जाता है दोनों अनुसरण कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन ये रहा, कह रहा है कि पौधे के बीज में एक खाद्य भंडार के रूप में कार्य करता है, बीजांड, बीजपत्र, प्रांकुर या मूलांकुर। तो आपको इसका राइट आंसर देना है। मैं राइट आंसर की बात कर दूं तो यहाँ पर बीज पत्र अपना राइट आंसर हो जाना है। अगला क्वेश्चन ये रहा, स्वतंत्र पार्टी के संस्थापक निम्नलिखित में से कौन से हैं? सी राजगोपालाचारी, वल्लभ भाई पटेल, के कामराज या गोपाल कृष्ण गोखले। तो भाई साहब स्वतंत्र पार्टी के संस्थापक सी राजगोपालाचारी थे। आठ सौ बयासी बटे एक हजार नौ सौ बाईस का वर्गमूल कितना होगा? इक्कीस बटा इकतीस, उन्नीस बटा इकतीस, बाईस बटा इकतीस या फिर भाई साहब बीस बटा इकतीस। तो इसका राइट आंसर इक्कीस बटा इकतीस, जब इसको काटेंगे तो ये आपका इक्कीस बटा इकतीस का बन जाएगा। पगलाडिया बांध परियोजना किस राज्य में स्थित है? मेघालय, पश्चिम बंगाल, नागालैंड, असम। पगलाडिया, पगलादिया असम में है भाई साहब। अगला क्वेश्चन ही रहा, दो भिन्नों का योग सात बटे चार है, यदि उनमें से एक पांच बटा तीन है तो दूसरी भिन्न का मान क्या होगा? दो भिन्नों का योग ये है तो उसको इसमें घटाए देंगे, आपका राइट आंसर हो जाना है भाई साहब ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ये रहा, यदि किसी तत्व का इलेक्ट्रॉन विन्यास दो आठ दो है तो यह आधुनिक आवर्त सारणी के किस आवर्त से संबंधित है? बारह, चार, तीन या फिर दो। तो यहाँ पर राइट आंसर की बात कर लें साथी तो राइट आंसर अपना तीन, तीसरे आवर्त से संबंधित होगा। अगला क्वेश्चन, किसी वस्तु को एक निश्चित ऊंचाई से भूमि पर गिराया जाता है, जब यह भूमि को छूती है तो इसमें होती है तापीय ऊर्जा, तापीय ऊर्जा, रासायनिक ऊर्जा, गतिज ऊर्जा या फिर स्थितिज ऊर्जा। तो साथ ही जब यह भूमि को छूती है तो इसमें होती है अपनी गतिज ऊर्जा। अगला क्वेश्चन ये रहा, निम्नलिखित में से कौन सा पारा का अयस्क है? सिनाबार, आर्सेनिक, स्टिबनाइट या बॉक्साइट। तो साथ ही इसका राइट आंसर सिनाबार, सिनाबार पारा का अयस्क हो जाता है। कह रहा है कि उस विकल्प आकृति का चयन करें जो प्रश्न आकृतियों की श्रृंखला को पूरा करेगा।
तो साथ ही इसको आप सॉल्व करिए और इसका राइट आंसर की मैं बात कर दूं तो अपना सी नंबर इसका राइट आंसर हो जाना है। अगला क्वेश्चन ये रहा, कह रहा है कि छोटा मझला कोष्टक आठ प्लस दो की पावर चार प्लस तीन, फिर मझला कोष्टक बंद, फिर आपका भाग इज इक्वल टू किसके बराबर हो जाएगा, नौ, तीन, आठ या फिर चार। तो साथ ही तीन के बराबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ये रहा, एनेलिडा वर्ग से संबंधित नहीं है, केचुआ, नेरिस, जोंक, एस्केरिस। साथ ही यहाँ पर केचुआ होता है आपका, एस्केरिस नहीं है। बाकी केचुआ, नेरिस, जोंक है, एस्केरिस आपका एनेलिडा से संबंधित नहीं है। एक सहसंयोजक अणु नहीं है। निम्न में से कौन, चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं यहाँ, कैल्शियम ऑक्साइड, NH3 का, CCl4 का और H2O का। कह रहा है कि कौन सहसंयोजक अणु नहीं है आपका। तो यहाँ पर राइट आंसर की बात करें तो भाई साहब पहला नहीं है आपका, सहसंयोजक अणु कौन सा नहीं है, पहला नहीं है। बाकी सब में देखिए बॉन्ड बनाए गए हैं, पहले में बॉन्ड नहीं बनाया गया, तो आपका राइट आंसर कौन सा हो जाना है, पहला हो जाना है। अगला क्वेश्चन ये रहा, कह रहा है कि 240 वोल्ट वोल्टेज और 0.6 एम्पियर धारा वाले एक विद्युत बल्ब की पावर होगी 144 वाट, 400 वाट, 14.4 वाट या फिर 40 वाट। तो आपका 144 क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाना है। अगला क्वेश्चन ये रहा, फीफा विश्व कप 2018 गोल्डन बूट अवार्ड, तो भाई साहब करंट का क्वेश्चन ये हैरी केन को दिया गया है। अगला क्वेश्चन ये रहा, कह रहा है कि आरबीआई के पूर्व गवर्नर रघुराम राजन द्वारा कौन सी बुक लिखी गई है, I do what I do, तो शायद यही वाली है, I do what I do यही है। अगला क्वेश्चन ये रहा, कह रहा है कि कौन सा विकल्प चित्र प्रश्न चित्र के साथ निकटतम समानता रखता है, तो आप इसको देखिए कौन सा आपका राइट आंसर हो रहा है। तो यहाँ पर राइट आंसर की बात कर ली जाए तो राइट आंसर अपना हो जाएगा डी नंबर। राइट कौन सा हो जाएगा साथी, डी नंबर अपना राइट आंसर हो जाता है। और लास्ट क्वेश्चन आपका ये रहा, ए पूर्व के सम्मुख खड़ा है, बी ए के पश्चिम में 750 मीटर की दूरी पर खड़ा है, ए की दाईं ओर 500 मीटर पर एक खंभा है, बी की अवस्था के संबंध में खंभा किस दिशा में है। तो इसको फटाक से सॉल्व करिए और यहाँ पर राइट आंसर की बात कर लें तो भाई साहब लास्ट आपका चौथा ही इसका आंसर हो जाएगा दक्षिण पूर्व। तो फ्रेंड्स आपको क्लास कैसी लगी कमेंट करिए। आपको रैपिड फायर 50 क्वेश्चन मैंने करा दिए हैं जो कि आपके ग्रुप डी के लिए रामबाण साबित होंगे। तो फ्रेंड्स अगर आप अपने परिवार Exam India War पर पहली बार आए तो please like share subscribe comment करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, हंसते रहिए मुस्कुराते रहिए।